नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। अमेरिकी शॉर्ट सेलर फर्म हिंडनबर्ग रिसर्च की रिपोर्ट एक बार फिर चर्चा में है। हिंडनबर्ग का आरोप है कि Adani Group के विदेशी फंड में SEBI चीफ और उनके पति की हिस्सेदारी है। रिपोर्ट में Adani Group और SEBI के बीच मिली भगत का भी आरोप लगाया है। हालांकि SEBI चीफ Madhabi Puri Buch और उनके पति धवल बुच ने आरोपों को खारिज किया है। बुच दंपति का कहना है कि कुछ भी नहीं छुपाया गया है, आरोपों में कोई सच्चाई नहीं है। वहीं Adani Group ने आरोपों को आधारहीन बताया है और इसे मुनाफा कमाने और बदनाम करने की साजिश करार दिया है। वहीं इस मामले में अब राजनीतिक बयानबाजी भी तेज हो गई है। इस पूरे मामले को लेकर कई सवाल उठ रहे हैं और एक्सपर्ट भी इसके पीछे विदेशी साजिश होने का संदेह बता रहे हैं। वहीं इसी बीच इस मामले में अब सपा मुखिया अखिलेश यादव की एंट्री हो गई है। जी हां, अखिलेश यादव ने हिंडनबर्ग की रिपोर्ट को लेकर मांग की है कि SEBI की जांच होनी चाहिए। देखिए ये रिपोर्ट और जानिए इस पूरे मसले पर अखिलेश यादव का क्या कुछ कहना है। अमेरिकी शॉर्ट सेलर हिंडनबर्ग ने विसल ब्लोअर डॉक्यूमेंट्स के आधार पर आरोप लगाया है कि SEBI की चेयरपर्सन Madhabi Puri Buch और उनके पति धवल बुच की मॉरिशस की offshore company global dynamic opportunity fund में हिस्सेदारी है। इस कंपनी में Gautam Adani के भाई विनोद अडानी ने अरबों डॉलर का निवेश किया है। इस पैसे का इस्तेमाल शेयरों के दामों में तेजी लाने के लिए किया गया है। वहीं इस मसले पर अब राजनीति भी शुरू हो गई है। congress समेत कई राजनीतिक दलों की ओर से मामले की जांच कराने की मांग तेज हो गई है। अखिलेश यादव ने भी जांच की मांग करते हुए कहा कि SEBI की जांच होनी चाहिए। इस मामले की गहन जांच देश की अर्थव्यवस्था की अपरिहार्यता है। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव ने हिंडनबर्ग रिपोर्ट के मामले की जांच की मांग करते हुए कहा कि SEBI की ऐतिहासिक जांच होनी चाहिए, क्योंकि भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड का इतिहास ही ऐसा रहा है कि वो कभी सही मायनों में निवेशकों का संरक्षक और सहारा नहीं बना। अखिलेश ने कहा, भारत के बाजार में निवेश के प्रति सुरक्षा की भावना जगाने के लिए SEBI की प्रतिष्ठा की पुनर्स्थापना केवल एक निष्पक्ष जांच ही कर सकती है। SEBI प्रकरण की गहन जांच देश की अर्थव्यवस्था की अपरिहार्यता बन चुकी है। तो वहीं अखिलेश की तरह congress नेता और लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष rahul gandhi और congress अध्यक्ष mallikarjun kharge ने भी मामले की जांच की बात कही है। दोनों नेताओं ने संयुक्त संसदीय समिति से जांच कराने की अपनी मांग दोहराई है। जाहिर है, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट जब से जारी हुई है तब से पूरे देश में बवाल मचा हुआ है। अब इस मामले पर राजनीति भी गर्मा गई है। जहां इस पर अखिलेश यादव और congress की प्रतिक्रिया सामने आई है, तो वहीं धीरे-धीरे बाकी विपक्षी दल भी इस मुद्दे के जरिए सरकार को घेरने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि विपक्ष के निशाने पर हमेशा से अडानी और मोदी रहे हैं और हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में अडानी का भी जिक्र है। तो विपक्ष के लिए इससे अच्छा जरिया और क्या हो सकता है भाजपा और मोदी को घेरने का। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.